Hello friends, आज हम request dispatcher interface के बारे में इस tutorial में study करेंगे request dispatcher interface हमें ये facility provide करता है कि हम dispatch कर सकते है request को एक servlet से दूसरे resource में और वो दूसरा resource हमारा कोई भी file हो सकती है example के लिए हमारा jsp की file हो सकती है html की file हो सकती है या servlet की file हो सकती है event हम किसी दूसरे resource को, दूसरे resource के content को हम इसके अंदर include भी कर सकते है like html तो आईए इसे हम practically देखते हैं कि किस तरीके से हम request dispatcher को use करते है इसके लिए हमने simply file पे click किया, file से new किया new से हमने dynamic web project ले लिया और यहाँ पे हमने अपने project का नाम रख दिया request dispatcher request dispatcher demo 1 then हमने यहाँ से next कर दिया next then यहाँ पे generate web.xml deployment descriptor पे चेक कर दिया and then finish कर दिया finish करने के बार अब हमने यहाँ पे simple सा work perform किया कि हम web content पे गए हमने हाँ से right click किया new ले लिया new से हमने यहाँ पे HTML की फाइल ले लिया जिसका नाम रख दिया index.html body part में आ गया body part में हमने यहाँ से एक form ले लिया form का form के अंदर मैंने action tag में अपने servlet का url दे दिया servlet one then हमने इसे close कर दिया form के अंदर हमने यहाँ पे प्री टैग यूज़ कर दिया and then हमने यहाँ पे लिग दिया user id और यहाँ पे हमने input type ले लिया text then हमने यहाँ पे name दे दिया user id then हमने close कर दिया यहाँ पे हमने लिग दिया password then हमने यहाँ पे input type ले लिया input type equal हमने text ले लिया then हमने name equal दे दिया password then हमने यहाँ पे input type submit ले लिया and then हमने यहाँ पे value दिया submit then हमने यहाँ बंद कर दिया यहाँ पे हमने दो text box और एक button create कर लिया जिसमें हम हम पहले text box में user का ID देंगे और second में हम password देंगे इसी का request हमारा जाएगा servlet one पे यानि जो हमारा first servlet होगा उस पे जाएगा और उसका URL हमने यहाँ पे servlet one दे रखा है तो आई यहाँ यहाँ पे java resource के अंदर चलते हैं resource पे हम src folder के अंदर जाके हमने यहाँ से new किया new से हमने यहाँ पे एक servlet ले लिया और इस servlet का नाम रख दिया first servlet हम http servlet यूज कर रहे हैं हमने यहाँ से next कर लिया next करने के बाद हमारे servlet का नाम यहाँ पे for servlet आ गया and URL mapping में यहाँ पे देखे for servlet दिखा रहा है इस URL को मैंने यहाँ पे edit कर दिया और इसका नाम हमने servlet इसका URL हमने servlet one कर दिया अब हमने यहाँ से okay कर दिया then हमने next कर दिया और यहाँ पे हमें बहुत सारे methods दिखा रहे हैं जिनमें मैंने simply जो है do post and do get method को check कर दिया और check करके यहाँ पे हमने finish कर लिया फिनिस करने के बाद अब आप यहाँ देखेंगे तो हमारा servlet जो है यह create हो गया हमारे servlet का नाम for servlet हो गया जो extend कर रहा है http servlet को then हम यहाँ पे आ गए do get के अंदर do get के अंदर हमने simply यहाँ पे string type का user id के नाम से एक variable लिया request dot get parameter किया और यहाँ पे हमने user id लिख लिया इस statement का मतलब है कि हम request कर रहे है get parameter method के थ्रू user id के लिए और user id हमारा क्या है जो index में हमने text box बना रखा है उसका नाम में अब जो भी value हम उस text box के अंदर देंगे वो value हमारी assign हो जाएगी इस string type के variable user id के अंदर then हम same process करेंगे यहाँ पर string then हमने यहाँ पर password कर लिया equal request dot get request dot get parameter and यहाँ पर हमने पास कर दिया password अब हमने यहाँ से password get कर लिया password get करने के बाद अब हमने यहाँ पर एक if का condition लगा दिया if और यहाँ पर हमने लेखा user id dot equals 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 one यानि user id अगर one होता है and password dot equals equals यानि कि अगर हमारा user id one हो और password राम हो तो उस condition में हमारा condition true हो जाएगा और true होने के बाद अब हमने यहाँ पर request dispatcher interface को यूज कर लिया एक simple सा variable rd declare किया और यहाँ पर हमने request किया dot get request dispatcher के लिए और यहाँ पर हमने लिख दिया servlet to rd dot forward use कर लिया हमने यहाँ पर request डाल दिया and response डाल दिया means request dispatcher interface की पास एक forward नाम का method होता है जो simply हमें क्या करेगा forward कर देगा sublet to okay then हम यहाँ पर else part में आ गए अगर हमारा condition false हो जाता है तो हमारा यहाँ पर वापस हमने इसे copy कर लिया और यहाँ पर paste कर दिया and हमने यहाँ पर लिख दिया slash index dot stml rd dot include हमने यहाँ पर include method यूज़ कर लिया यह हमें क्या करेगा simply index dot html के content को include कर देगा sublet के अंदर और अब हमने यहाँ पर print writer यूज़ कर लिया print writer class यूज़ कर लिया इसका simple subject out दे दिया यहाँ पर हमने request response किया response dot get writer किया then हमने out dot print लिखा print करने के बाद हमने यहाँ लिख दिया invalid user idr password okay control s कर लिया यह हमारा first servlet का पूरा कोड़ हो गया अब हमें क्या करना पड़ेगा second servlet create करना पड़ेगा जहां पर हमारा login successful होने के बाद welcome का message print करेगा तो फिर हम वापस src में आ गये इस पर right click किया हमने यहां नियू कर लिया नियू करने के बाद हमने एक और सर्वलेट एड़ किया जिसका नाम हमने यहां पर रख दिया second servlet second servlet then हमने यहां से next किया next करने के बाद अब हम यहां पर आ गया यहां पर edit पर click किया यूरल में जाके और हमने यहां पर servlet का यूरल कर दिया और यहां पर ok कर लिया हमारे servlet का नाम यहां पर आ गया second servlet then हमने next कर दिया next करने के बाद आपको यहां बहुत सारे method दिखेंगे जिसमें से मैंने do post and do get method यूज कर दिया और यूज करने के बाद हमने यहां पर finish कर दिया finish करने के बाद अब हम यहां पर आ गये second servlet में और do get portion में आ गये और यहां पर फिर हमने print writer class को use किया out equal response dot get writer linear and then हमने यहां पर का out dot print and then हमने यहां double quote में लिख दिया welcome after login after login successful हमने यहां से save कर लिया अब हमारा सारा task complete हो गया complete होने के बाद अब हम request project पर गए इस राइट क्लिक किया यहां से run on server कर लिया यहां पर yes कर दिया यहां से हमने next कर लिया next हमने फिर finish कर लिया okay कर लिया अब हमारा index वाला page यहां पर run करेगा अब इस index वाले page पर हम simply one देंगे और यहां पर हमने राम दे दिया और submit करने के बाद आप यहां देखेंगे कि यहां पर आपको दे रहा है welcome after login successful यानि कि आपका submit two पर हमारा forward हो गया अब आप यहां पर back कर लिजिए मैं यहां पर simply password गलत दे देता हूं और submit करता हूं submit करने के बाद अब यहां पर आप देखेंगे कि दे रहा है invalid user ID या password clear यह था हमारा request dispatcher interface का use जो हमें एक resource से दूसरे resource के बीच में linking provide करता है आप method यहां पर forward method होता है और include method होता है forward method आपको redirect करता है और include method दूसरे resource के content को servlet के अंदर include करता है thank you झाल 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 झाल